हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंकुर बबेले आप सभी का स्वागत करता हूं Magnet Brains hindi पर। Magnet Brains hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आपको कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12वीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम निःशुल्क पढ़ाया जाता है। हम एक दो चैप्टर नहीं बल्कि पूरा सिलेबस आपको बिल्कुल निःशुल्क पढ़ाते हैं। ऐसा नहीं है कि हमने दो चैप्टर पढ़ाने के बाद पैसे मांगे जाते हैं, हमारे यहाँ ऐसा बिल्कुल नहीं होता। आप पूरा निःशुल्क का मतलब निःशुल्क है, आपको पूरा पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क उपलब्ध कराया जाता है। तो यहाँ पर topic wise, sub topic wise, chapter wise, class wise बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से आपको सारे वीडियो देखने को मिलेंगे। तो हम बात करते हैं अपने वीडियो की तरफ कि हम इस वीडियो के माध्यम से क्या देखने वाले हैं। तो हम इस वीडियो के माध्यम से देखने वाले हैं कि यूरोप में समाजवाद का आना। इसके पहले हम यूरोप में समाजवाद देख चुके थे, क्या था, हमने रूढ़िवादी और इन सब पर भी बात करी थी कि रेडिकल क्या है, उदारवादी क्या है, इन सब की बात कर ली थी। अब इस वीडियो के माध्यम से हम उसी के आगे की बात करने वाले हैं कि यूरोप में समाजवाद का कैसे आना हो पाया, यूरोप में समाजवाद कैसे पनप पाया। तो अब चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमने सबसे पहले समाजवाद तो पढ़ ही लिया था। तो समाजवाद क्या था आप जानते हैं कि एक ऐस, कुछ समाजवाद में कुछ ऐसे तर्क दिए जा रहे थे कि ऐसा समाज हो जहां पर गरीबी अमीरी थोड़ी सी कम कर दिया, ये सारी बातें हमने देखी थी। समाजवाद में क्या था कि समाजवाद जो कॉन्सेप्ट था वो पूरे यूरोप भर में फैल चुका था। और समाजवाद के लिए फेमस क्या था कि अब ये लगने लगा था कि समाजवाद ने समाज के पुनर्गठन की संभवता सबसे दूरगामी दृष्टि प्रदान करने वाली विचारधारा थी। तो समाजवाद क्या हो गया, समाज के पुनर्गठन की संभवता सबसे दूरगामी दृष्टि प्रदान करने वाली विचारधारा। तो समाज हमने देखा था ना कि जिसमें वाद लग जाता है वो विचारधारा बन जाती है। आपको याद होगा क्षेत्रवाद, जातिवाद, ये सारी बातें हमने करी थी। तो अब ये समाजवाद का जो कॉन्सेप्ट था या समाजवाद का जो नारा था या समाजवाद की जो विचारधारा थी वो पूरे यूरोप में 19वीं सदी मध्य तक लगभग सबको जान गया था, सबको पता था कि समाजवाद क्या होता है। तो अब हमें यही देखना है कि यूरोप में समाजवाद पनप कैसे पाया, ये आगे कैसे बढ़ा। तो ये तो कॉन्सेप्ट पिछले वीडियो वाला हो गया कि भाई समाजवाद क्या है, तो हमने देख लिया यहां पर कि समाजवाद क्या कहलाता है। अब समाजवाद को मानने वाले जो लोग होंगे, समाजवाद की विचारधारा को अपनाने वाले जो लोग होंगे, उसके हिसाब से चलने वाले लोग जो होंगे, उनको क्या कहेंगे, समाजवादी। तो अब समाजवादियों का कॉन्सेप्ट क्या था, समाजवादी चाहते क्या थे? तो समाजवादी निजी संपत्ति के बहुत विरोधी थे। उनका मानना था कि व्यक्ति के पास निजी संपत्ति या कोई भी व्यक्ति को निजी संपत्ति ज्यादा नहीं रखना चाहिए। क्यों? क्योंकि उनका मानना था कि निजी संपत्ति ही क्या है, समस्या की जड़ है। क्यों? क्योंकि संपत्तिधारी सिर्फ संपत्ति के हिसाब से अपने फायदे के बारे में सोचता है, सबके फायदे के बारे में नहीं सोचता। उसे सिर्फ अपने स्वार्थ से, अपने फायदे से मतलब होता है और दूसरे के फायदे से मतलब नहीं होता। तो इनको लगता था कि जब संपत्ति किसी एक की होगी नहीं, संपत्ति पर सबका अधिकार होगा, तो लोग सबके फायदे के बारे में सोचना स्टार्ट करेंगे, ऐसा इनका मानना था। तो ये लोग कहते थे कि संपत्ति पर किसी एक व्यक्ति का नहीं, पूरे समाज का नियंत्रण होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर जब पूरे समाज का नियंत्रण है तो साझा संपत्ति हो जाएगी। तो साझा संपत्ति क्या होगी? तो साझा समाज, साझा सामाजिक हितों पर ज्यादा अच्छी तरह से ध्यान दिया जाएगा, क्योंकि वो संपत्ति सबकी हो जाएगी, तो सभी लोग शायद ज्यादा ध्यान दें कि सबके हित भल, सबके हितों का भला हो सके, ऐसा समाजवादी मानते थे। निजी संपत्ति के विरोधी थे। कारण क्या था कि जड़ है और जो पैसे वाला है वो क्या करता है, सिर्फ अपने फायदे में सोचता है। तो उनका मानना था कि संपत्ति से निजी व्यक्ति को निकाल दो और सभी का समान अधिकार कर दो, तो उससे क्या होगा कि सामाजिक हित जो है, सभी के सामूहिक सामाजिक हित जो हैं उन पर ज्यादा अच्छे से ध्यान दिया जाएगा और ज्यादा अच्छे से उन सामाजिक हितों को किया जाएगा, लोगों का भला ज्यादा किया जाएगा। ये समाजवादी लोगों का मानना था। अब देखते हैं कि यार ये समाजवादी कह रहे हैं कि भाई समाज संपत्ति पर सामूहिक अधिकार कर दिया जाए या जो लोग हैं पूंजीवादी पूंजीवादी या एक ही व्यक्ति के पास संपत्ति उनको अलग कर दिया जाए। तो अब हमें ये देखना है कि समाजवादियों की समाज के लिए क्या आधार था, समाज के लिए क्या विचारधारा थी, क्योंकि किस रिस्पेक्ट में देख रहे हैं हम, ये इस तरीके से देखेंगे कि संपत्ति, क्योंकि बिना संपत्ति के समाज नहीं हो सकता, संपत्ति तो चाहिए ही चाहिए है। अभी तक जो समाज है वो औद्योगिक समाज था जहां पर संपत्ति कुछ लोगों के पास थी, लेकिन अब क्या है कि ये कह रहे हैं कि भाई संपत्ति कुछ लोगों की नहीं सबकी होनी चाहिए। तो वो विचारधारा हमें देखनी है कि संपत्ति के बिना तो समाज चल नहीं सकता। तो फिर इनका दृष्टिकोण क्या था? तो इनका दृष्टिकोण क्या था कि बिल्कुल अलग था। कैसा अलग था? जैसे हम ये देखें कि अगर इसके पहले जो पूंजीपति लोग हैं उनने उद्योग लगाए और काम कर रहे हैं, अगर ये लोग आ गए तो ये बोले उद्योग सबका हो जाएगा, मतलब नौकर ही मालिक, मालिक ही नौकर, तो फिर कैसे काम चलेगा? तो इसके बारे में इनसे विचारधारा जाननी चाहिए कि आप समाज कैसे चलाएंगे। तो इनने बताया कि हमारा दृष्टिकोण सबसे अलग है, हम समाज को कैसे चलाएंगे, या हमें राज्य चलाना है या उद्योग चलाने हैं तो हम कैसे चलाएंगे, हम कोऑपरेटिव के थ्रू चलाएंगे। कोऑपरेटिव का मतलब होता है सामूहिक उद्यम, ऐसे उद्योग जो सामूहिक तरीके से लगाए जाते हैं, मतलब उस पर सभी लोग जुड़े होंगे और उस पर जो प्रॉफिट होगा वो सभी में बांट दिया जाएगा। कैसे? जिसका जो जो काम रहा है उस आधार पर। तो इसमें कई सारे लोगों ने काम भी किया है। तो कई सारे समाजवादियों का यह मानना था कि कोई एक व्यक्ति सामूहिक खेत नहीं बना सकता। सामूहिक खेत बनाने के लिए तो कोशिश सरकार को करनी चाहिए और सामूहिक खेत तैयार करना चाहिए। खेत का मतलब खेती से भी है और खेत का मतलब यहाँ उद्योगों से भी है कि भाई एक सामूहिक उद्योग तैयार होना चाहिए। तो कोऑपरेटिव में होता क्या है, कोऑपरेटिव में ये करते हैं कि मान लो हमने एक कोऑपरेटिव सोसाइटी बना दी या कोऑपरेटिव बना दी कोई कारखाने की, किसकी, कोई कारखाने की, इसमें हर प्रकार के लोग काम कर रहे होंगे। तो अब इसमें क्या होगा कि जो फायदा होगा वो सभी लोगों में बांट दिया जाएगा उनके काम के अनुपात में, किसका काम कैसा है उस अनुपात में काम पैसा बांट दिया जाएगा, फायदे का तनख्वाह मिलेगी और जो प्रॉफिट होगा वो भी इसी में बांट दिया जाएगा। तो ये इनका कोऑपरेटिव का कॉन्सेप्ट होता है। तो ये कहते हैं कि भाई सामूहिक उद्यम की तरफ काम करना चाहिए। तो इस फील्ड में हम देखें कि दो लोगों ने भी बहुत अच्छा काम किया हुआ है।
देखो अब वो दो व्यक्ति कौन है, तो एक व्यक्ति है इंग्लैंड के जिनका नाम है रॉबर्ट ओवेन। ये आप नाम याद रखिए, रॉबर्ट ओवेन इंग्लैंड इंग्लैंड के जाने माने उद्योगपति हैं, फेमस उद्योगपति हैं इंग्लैंड के। तो इनने क्या किया था कि इंडियाना नाम की एक जगह है, इंडियाना कहाँ है, अमेरिका में है। तो इन्होंने एक नया नए प्रकार का समुदाय बनाया था। उस नए प्रकार के समुदाय को इन्होंने क्या कहा था, नया समन्वय या न्यू हार्मोनी इनके द्वारा कहा गया था। वैसे ही इसी फील्ड में बातचीत करने वाले एक और व्यक्ति हैं जिनने अपने तर्क दिए थे, फ्रांस के व्यक्ति हैं, उनका नाम है लुई ब्लांक। लुई ब्लांक का संबंध फ्रांस से है और इन्होंने तर्क दिया था कि सरकार को पूंजीवादी उद्योगों की जगह कैसे उद्योग बनाना चाहिए, सामूहिक उद्योगों को बढ़ावा देना चाहिए और उस उद्योग से जो भी मुनाफा हो, जो फायदा हो, वो हर एक व्यक्ति को बांट देना चाहिए उनके काम के अनुपात में। ये लुई ब्लांक के द्वारा कहा गया था। तो इन लोगों ने ये तर्क दिए थे यहां पर। लेकिन अगर आप देखें यहां पर कि इनके अलावा भी दो ऐसे महान व्यक्ति हैं जिनने इस दिशा में नई, इस दिशा में उनके तर्कों ने या उनके जो तर्क रखे गए उनने एकदम नई दिशा दे दी। एक व्यक्ति कार्ल मार्क्स हैं, इनसे आप बिल्कुल परिचित ही हैं, यही समाजवाद के प्रेरणा भी मान लें आप कि इनके विचारों से ही समाजवाद बहुत फला फूला भी है। और एक व्यक्ति हैं जिनको कहते हैं फ्रेडरिक एंगल्स, इनके इनको भी आप देख लें कि ये फ्रेडरिक एंगल्स। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट जो व्यक्ति हैं वो कार्ल मार्क्स हैं। तो कार्ल मार्क्स का विचार था कि औद्योगिक समाज ही पूंजीवादी समाज है, क्योंकि पूंजीवादी समाज में क्या है, पूंजी पर किसका अधिकार है, तो पूंजी पर पूंजीपति का अधिकार है, और पूंजीपति का अधिकार है, लेकिन पूंजीपति को फायदा कैसे होता है, तो पूंजीपति को मुनाफा कैसे होता है, मजदूर की मेहनत से मुनाफा पैदा होता है। तो इनका मानना था कि मजदूर की स्थिति कभी नहीं सुधरेगी। कब तक नहीं सुधरेगी, जब तक ये व्यवस्था चलती रहेगी कि पूंजी पर पूंजीपतियों का अधिकार होगा, मेहनत मजदूर करेंगे और उनकी मेहनत से पैसा किसको मिलता रहेगा, पूंजीपतियों को। तो स्थिति क्या होगी, पूंजीपति अमीर होते रहेंगे, मजदूरों की स्थिति जहां की तहां रहेगी। तो इन्होंने कहा था कि पूंजीपतियों को एक सिस्टम करना चाहिए कि इस पूंजीवादी समाज को उखाड़ फेंकना चाहिए और एक ऐसा अलग तरीके का समाज बनाना चाहिए जो समाज में जो, जिस समाज के अंतर्गत सारी सार्वजनिक संपत्तियों पर अधिकार किसका हो, समाज का हो, स्वामित्व किसका हो, समाज का हो। उस समाज को इनने नाम दिया था क्या, समाजवादी या साम्यवादी समाज या कम्युनिस्ट समाज, इनके द्वारा यह नाम दिया गया था। ऐसा इनने कहा था कि यह समाज आप मजदूरों को बनाना चाहिए और यही समाज भविष्य का या भविष्य का समाज हो सकता है, ये इनके द्वारा ऐसा कुछ कहा जाता है यहां पर। ठीक, तो अब ये कार्ल मार्क्स के द्वारा क्या कर दिया गया, उनने समाज का कॉन्सेप्ट दे दिया कि भाई क्या होगा, एक मजदूरों को व्यवस्था उखाड़ फेंकनी चाहिए और एक नया समाज बनाना चाहिए, और समाज को उन्होंने नाम क्या दे दिया, साम्यवादी या कम्युनिस्ट समाज उनके द्वारा नाम दे दिया गया यहाँ पर। तो आप समझ गए कि इसमें ये लोग क्या कह रहे हैं कि इनका कहने का मतलब क्या है कि भाई समाजवाद में अधिकार किसका हो, सिर्फ सभी का अधिकार हो, संपत्ति किसी एक व्यक्ति की ना हो, ऐसा इनके द्वारा कहा जा रहा है। अब हम अगले वीडियो में क्या देखेंगे इसके बाद, तो हम देखेंगे यहां पर कि समाजवाद का समर्थन में कौन-कौन से लोग आए, कौन-कौन सी पार्टियां आई, समाजवाद का समर्थन कैसा रहा। ठीक, अब आप देखिए कि आज जो मैग्नेट ब्रेन है, मैग्नेट ब्रेन हिंदी माध्यम के लिए कक्षा छह से लेकर कक्षा बारहवीं तक एकदम निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध करा रहा है। आपको हमारे वीडियो प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब करना है, हमारे सेशंस को लाइक करना है और ये अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना है। मैग्नेट ब्रेन ने आपकी सुविधा के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जाएं तो हमारी वेबसाइट है magnet brain डॉट कॉम। उस पर आप जाएंगे तो आप मैग्नेट ब्रेन में आप state board NCERT CBSE Hindi medium select करेंगे तो वहां पर आपको हर एक सब्जेक्ट मिल जाएगा। टॉपिक वाइज अरेंज है, चैप्टर वाइज अरेंज है, क्लास वाइज अरेंज है, तो आप वहां जाकर इसको आसानी से वीडियो देख सकते हैं। इन वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि सभी लोग इसका ज्यादा फायदा उठा पाएं। Thank you.